हेलो फ्रेंड्स ओनलाइन अपडेट यूट्यूब चैनल में आप सबका एक बार फिर से वेलकम करते हैं और आज हम लेके आए आपके लिए दो बड़े अपडेट एपयोफों की तरफ से दो अपडेट निकल के आ रहे आपको मैं बताऊंगा वन बाइवन दोनों अपडेट के बारे में तो इस तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बूले पहली बर चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना सेर करना और कॉमेंट बुक्स में कॉमेंट करके अपनी राए जरूर देना तो चले चलते हैं अपडेट की तरह पहला जो अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है जारखन के धनबाद से धनबाद में अब एपफ कमिशनर की हुई पलस्थापना नहीं जाना होगा राची तुम आपको बता देता हूँ करमचारियों को बहुशे निदी से समबंदित समस्याओं के सम समाधान धनबाद में ही होगा उप्त बाते ईपफो के छेतरे बहुशे निदी आयुक्त विकास आनन ने सुकरार को हाउसिंग कालोनी इस्थित काराले में आयुजे समांदता समयलेन में कई उन्होंने का कि सरकार नहीं वयुश्था के तैर धनबाद जिले से समबंदित साथ पीडित करमचारी अपनी समश्याओं को सथाने काराले में आकर रख सकते हैं धनबाद में कुल 25 सो मामले रजिस्टर हैं इनमें लगबग 1000 संस्था अपने कर्मियों को प्याव का भुगतान करती है जिस किसी भी संस्था में करमचारों की संख्या 20 है उस संस्था में पीअप काट रहे उसे जमा कराना अनिवारे है ऐसा नहीं करने वाले न्योकता के खिलाफ दंड का प्रावधान है आनन ने बताया कि धनबाद नगर निगम में पीअप से समधी सबसे अधिक नियमों के उलंगन का मामला सामने आया है संगेता हेल्थ केर प्राइवेट लि प्रावधान का कहना कि यह मामला उनकी जानकरी में नहीं है वो के लिए बता पाएंगे वेशे हमारे विवकल में सबी का प्रावधा होता है तो अगर आप जारखन के धनबाद से ब्लोंग करते हैं आपको प्रावलम है तो अब आपको काफी अच्छी खबार है उनके यानि की EPFO निजी संपती परवधन कंपोनियों कॉर्पोरेट गरानों द्वारा उसके सेवानिवीद कोर्स के परवधन पर रोक लगा सकता है इंफ्राट सेक्टर लिजंग्स एंड फाइनेंस सर्विसिज लिम्टेड में 91,000 क्रोड के घोटाले में सबक लेते हुए ये का बड़ा जटका लगा है EPFO के पेसे का भी इन कंपोनियों में निवेस किया गया था जिसे उसे नुक्सान उठाना पड़ाया तो दोस्तों ये दो अपडेट निकल के आ रहे थे EPFO की तरफ से और आगे भी जो भी कोई अपडेट आएगा हम कौसिस करेंगे आप तक सबसे प बूले मिलते हो लेटेश अपडेट के साथ